यूस एटी इंडिया द्र जूटी कई दूसरी मांगों को लेकर दिल्ही घेरने की तैयरी कर लिए 2020 में भी किसानों ने करीब एक साल तक दिल्ही के अलग अलग बॉडर पर धरना प्रदर्शन किया था और करीब एक साल बाद वहां से हटे थे एक बार फिर किसानों ने ऐलान किया है कि केंद सरकार पर दबाव बनाने के लिए वो दिल्ली को घेरेंगे लेकिन किसानों के दिल्ली कूच को रोकने के लिए पुलिस ने बैरिकेड लगाने के साथ सड़क पर लोहे की कीलें बिछा दी दिल्ली में दाखिल होने वाले रास्तों पर भारी संख्या में पुलिस और अर्दसैनिक बल के जवानों को तैनात कर दिया गया दिल्ली और हर्याणा के बीच सिंगू बॉर्डर पर तो चार फीट उंची दीवार बना दी गई और सड़क पर बिचाने के लिए खास तरह की लोहे की बड़ी-बड़ी पटिया मंगवाली गए इन पटियों में पहले से ही नुकीली कीलों को वेल्डिंग के जरीए जोड़ दिया गया था कि ये बैरिगेट तो होगा ही लेकिन ये जो कील बैरिगेटिंग जिसी कहते हैं वो भी कर दी जाएगी जिससे कि अगर आप किसी भी गाड़ी से आगे बढ़ रहे हैं तो आप वही पर रुख जाए लोहे की नुकीली पट्टियों के अलावा पुलिस ने सिंगू बॉर्डर पर भारी मात्रा में कटीले तार भी मंगवा लिये ड्रोन से बनाये गए विडियो में सिंगू बॉर्डर पर किसानों को रोकने के लिए की गई तीन लेयर की बैरिकेडिंग दिखाई दी सबसे पहले सिमेंट के बैरिकेड और उसके बाद लोहे के बैरिकेड रखे हुए दिखाई दी उनके उपर कटीली तार भी रखी नज़र आई इसके बाद सबसे आखिर में बड़े बड़े कंटेनरों को एक कतार में रख दिया गया किसान अपने ट्रैक्टरों से इन कंटेनरों को हटा ना दें इसका भी इंतजाम कर दिया गया यानि किसानों को रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने सिंगु बॉर्डर को पूरी तरह सील करने का इंतजाम कर दिया और किसानों के दिल्ली कूच को रोकने के लिए दिल्ली और उत्तरप्रदेश के बीच गाजीपूर बॉर्डर पर भी सिंगू बॉर्डर जैसे ही इंतजाम दिखे किसानों के अंदोलन को देखते ही पूरी दिल्ली में 12 मार्च तक 1244 लगा दी गई और उत्तर प्रदेश से दिल्ली की तरफ जाने वाले रास्ते के एक हिस्से को बंद कर दिया गया वहां मौजूद ट्राफिक पुलिस के सिपाही लोगों से दूसरा रास्ता लेने की अपील करते दिखे गाजिपूर Lost पर पुलिस के साथ भारी संक्या में रेपट अक्शन पोर्स के जवान भी मुस्तर दिखाई दिया ऐसा लगा जैसे वहां रेपट अक्शन पोर्स की कोई चाव नी हो किसानों को रोकने के लिए लगाए गए बेरिकेड के पास तैनात आरेएफ जवानों के हाथों में आंसु गैस के गोले दागने वाली बंदूख भी नज़र आई यानि प्रशासन की तैयारी किसानों को किसी भी हाल में दिल्ली की सीमा पर ही रोक देने की है खबरों के मुताबिक उत्तर प्रदेश, हर्याना और पंजाब के अलावा मद्य प्रदेश और उत्तरा खंड से भी कुछ किसान दिल्ली कूच की तैयारी में लेकिन किसान संगठन दिल्ली में एंट्री न ले सकें इसके लिए राजधानी को पहले ही किसी अभेध्यक खिले में तबदील कर दिया गया क्योंकि पुलिस प्रिशासन को इस बात की आशंका है कि अगर किसानों के संगठन दिल्ली में गुसे तो हंगामा बढ़ सकता है क्योंकि किसानों को रोकने के लिए की गई बैरिकेडिंग के पास पुलिस ने आशु गैस के गोले दाग दिये पुलिस की तरफ से छोड़े गए आंसु गैस के गोलों की वज़े से वहां तेज दमाके जैसी आवाजे सुनाई दिये इसके बाद वहाँ भगदर जैसे हालात हो गए वहाँ मौझूद लोग इधर उधर भागते दिखाई दिए थोड़ी ही देर में वहाँ चारों तरफ सफेद धुआ फैल गया वहाँ खड़ी मीडिया कर्मियों के गाड़ियों के पास भी सफेद धुआ उठता दिखाई दिया इसके बाद पुलिस की एक टीम वाटर कैनन की मदद से पानी चड़कती नजर आए पुलिस ने इस मौक ड्रिल की जानकारी पहले ही दे दी थी लेकिन इसके बाद भी धमाके की आवाज सुनते ही अफरा तफरी मच गए हर्याना की तरफ से किसान दिल्ली में दाखिल ना हो सके इसके लिए शंबू बॉर्डर को बैरिकेड और पुलिस के जवानों से पाट दिया गया दिल्ली के अलग अलग बॉर्डरों पर किसानों को रोकने के लिए किये गए इंतिजामों ने तीन साल पहले हुए किसानों के अंदोनन की याद दिला दी जो सकते ही ठाल बॉर्डर को बहरुव कि रड़ Mem statistि आल के अलो है यह कि जदिल वाह दिला है क्यादा说